राम। नीली पगड़ी पहने सरदार जी बैठे, आप आ जाओ, तुसी आ जाओ जी।
दोस्तों, बागेश्वर धाम की इन दिनों खूब धूम मची हुई है। बागेश्वर धाम वाले बाबा धीरेन्द्र शास्त्री जी की प्रसिद्धि दिन दुनी और रात चौगुनी तरक्की कर रही है। बाबा को ढोंगी कहने वाले ना जाने अब किस बिल में जाकर छुप गए हैं। आपको बता दें कि बाबा धीरेन्द्र शास्त्री अपनी सिद्धियों के बलबूते लोगों के भविष्य की पर्चियां निकालते हैं। जो लोग उन्हें पाखंडी कहते थे वह भी अब उनके भक्त हो गए हैं और अब लगता है जैसे बॉलीवुड वाले भी बाबा धीरेन्द्र शास्त्री जी की शरण में आना चाहते हैं। कुछ दिन पहले अमिताभ बच्चन भी बागेश्वर धाम के कीर्तन में दिखे थे और अब एक बार फिर से बाबा के दरबार में एक और सुपरस्टार अर्जी लेकर पहुंच चुका है। आखिर वो कौन सा स्टार है जो पहुंचा बाबा के दरबार में, बताएंगे आज के इस वीडियो में। साथ ही आपको बताएंगे कि आखिर क्यों इन दिनों बागेश्वर धाम की धूम बॉलीवुड में मची हुई है। बस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। बागेश्वर धाम की धूम इन दिनों पूरे देश में मची हुई है। देश भर में बाबा धीरेन्द्र शास्त्री के लाखों भक्त हैं। एक 26 साल के युवा संत ने पूरे भारत को मोहित किया हुआ है। बाबा धीरेन्द्र शास्त्री उस वक्त चर्चा में आए थे जब मध्य प्रदेश की एक संस्था ने उन्हें और उनके दरबार को झूठा और पाखंडी कहा था। संस्था का दावा था कि बाबा धीरेन्द्र शास्त्री कोई ढोंगी हैं और उनके पास कोई दिव्य शक्ति नहीं है। जिसके बाद से बाबा धीरेन्द्र शास्त्री के पक्ष में कई लोग आते दिखाई दिए। धीरे धीरे मीडिया में बाबा धीरेन्द्र शास्त्री की चर्चा का विषय बन गया। कई रिपोर्टर्स ने उनकी स्टिंग ऑपरेशन करने की भी कोशिश की, मगर वेश बदलकर भक्तों में बैठे रिपोर्टर्स को बाबा ने अपनी दिव्य शक्ति से तुरंत पहचान लिया और सबके सामने उनका खुलासा भी कर दिया। इसके बाद तो बाबा की सिद्धि और भी ज्यादा बढ़ गई। बाबा धीरेन्द्र शास्त्री बागेश्वर धाम छतरपुर मध्य प्रदेश में उपदेश देते थे, मगर आज की तारीख में उनके भक्तों की कतार हर राज्य में है और इसी के चलते उनके प्रवचन के लिए उनके कार्यक्रम देश भर में हो रहे हैं। दोस्तों, भारत में यूं तो बहुत से संत बाबा हैं जो ज्यादा ज्ञानी और सिद्धि पा चुके हैं, लेकिन कोई भी उस मकाम तक नहीं पहुंच पाया जहां आज धीरेन्द्र शास्त्री जी पहुंचे हैं। आपको बता दें कि जिस देश में भक्ति के नाम पर भक्तों के साथ खिलवाड़ होता है और कुछ बाबा भक्तों की भावनाओं के साथ खेलते हैं, उस देश में धीरेन्द्र शास्त्री जैसे संत के ऊपर शक करना जायज भी लगता है। लेकिन बाबा ने वक्त वक्त पर अपनी सिद्धियों से लोगों को ये बताया है कि आखिर क्यों वह बाकी बाबाओं से अलग हैं। चेहरे पर सूर्य जैसा तेज और माथे पर एक बड़ा सा तिलक बाबा धीरेन्द्र शास्त्री की सुंदरता देखते ही बनती है। बाबा के आगे बड़े बड़े व्यापारी से लेकर पॉलिटिशियंस भी नतमस्तक हुए हैं। मनोज तिवारी भी उन्हीं में से एक नाम है। न सिर्फ राजनेता बल्कि अभिनेता भी बागेश्वर धाम के चक्कर काट चुके हैं। अमिताभ बच्चन तो पहले ही अपनी फिल्म ऊंचाई की रिलीज के लिए प्रार्थना करने के लिए बागेश्वर धाम पहुंच चुके थे। अब लगता है कि बाकी एक्टर्स भी उन्हीं की राह पर निकल चुके हैं। दोस्तों, जिस सुपरस्टार की हम बात कर रहे हैं वह कोई और नहीं बल्कि अपने ढाई किलो के हाथ से दुश्मन की चटनी बनाने वाले सनी देओल हैं।
लेकिन बागेश्वर धाम वह अपने ढाई किलो के हाथ में ढाई किलो मिठाई चढ़ावे के लिए लेकर आए थे। दोस्तों, कहा जा रहा है कि sunny deol अपनी आने वाली फिल्म gadar2 की सफलता के लिए बाबा से आशीर्वाद लेने के लिए आए थे। दोस्तों, साल 2001 में sunny deol और अमीषा पटेल की मूवी गदर एक प्रेम कथा रिलीज हुई थी। इस फिल्म में बंटवारे के दौरान एक लव स्टोरी के बारे में बताया गया था। जिस तरह से तारा सिंह अपनी सकीना को लेने के लिए पाकिस्तान चला जाता है और एक अकेला ही पूरे पाकिस्तान पर भारी पड़ता है, इस बार भी तारा सिंह की दहाड़ सिनेमाघरों में सुनने को मिलने वाली है। लेकिन दोस्तों, आपको बता दें कि sunny deol बागेश्वर धाम पहुंचते तो आम भक्तों की तरह वह भी भीड़ के साथ बैठकर अपनी बारी का इंतजार करने लगे। लेकिन बाबा को मालूम हुआ कि उनके दरबार में sunny deol बैठे हैं तो वह खुद उठकर उनके पास गए और उन्हें आशीर्वाद दिया। साथ ही सनी पाजी को बागेश्वर धाम का पूरा दरबार भी दिखाया। आपको बता दें कि sunny deol bageshwar dham अकेले नहीं गए, बल्कि उनके साथ फिल्म की हीरोइन अमीषा पटेल और उनकी वाइफ भी गई थी। बागेश्वर बाबा धीरेन्द्र शास्त्री जी ने सनी पाजी को बताया कि उनकी आने वाली फिल्म सफलता के सारे रिकॉर्ड्स तोड़ देगी। दोस्तों, ये कोई पहली बात नहीं है जब कोई सुपरस्टार किसी बाबा के दरबार में अपनी फिल्म की सफलता के लिए अर्जी लगाने के लिए गया हो, बल्कि बॉलीवुड वाले फिल्म की रिलीज के दौरान मंदिरों के चक्कर काटते नजर आते ही हैं। बागेश्वर बाबा के धाम बॉलीवुड के कई दिग्गज अभिनेता आ चुके हैं, जिसे देखकर तो यही लगता है कि बाबा की भक्ति का रंग बॉलीवुड पर भी चढ़ रहा है। कहा तो ये भी जा रहा है कि अब बॉलीवुड की आने वाली सभी फिल्मों की सफलता की पर्ची बागेश्वर धाम से ही कटेगी। दोस्तों, धीरेन्द्र शास्त्री जी ने बहुत ही कम उम्र में ये सिद्धि और प्रसिद्धि पाई है। उनके दरबार में आप हर तरह के भक्तों को देखेंगे जो मानसिक रोगी हों, जो किसी शारीरिक कष्ट से जूझ रहे हों या कोई भी घरेलू समस्या, हर समस्या की पर्ची बनाकर बागेश्वर बाबा समाधान दे देते हैं। उनके दरबार में कोई भी भक्त खाली हाथ और निराश नहीं गया। चाहे sunny deol जैसे बॉलीवुड के सुपरस्टार हों या कोई आम इंसान, सभी बागेश्वर बाबा के लिए भक्त हैं और उनके दरबार में जो आता है समाधान लेकर ही वापस जाता है। दोस्तों, sunny deol के बेटे करण देओल की हाल फिलहाल शादी हुई है और शादी में बॉलीवुड के कई दिग्गज पहुंचे थे। शादी में धर्मपाजी झूमते हुए नजर आए थे। sunny deol के लिए समय बहुत कीमती था, मगर फिर भी वह अपनी कीमती समय को निकालकर bageshwar dham बाबा का आशीर्वाद लेने पहुंचे थे। दोस्तों, आपको बता दें कि बाबा धीरेन्द्र शास्त्री जी ने बचपन में बहुत गरीबी झेली है। मुस्कुराते चेहरे के पीछे एक मासूम सा बालक है जो बचपन की कड़वी यादें अपने दिल में दबाए हुए है और दूसरों की निस्वार्थ भाव से सेवा कर रहे हैं। न सिर्फ बॉलीवुड बल्कि धीरेन्द्र शास्त्री जी देश में भी दिशा बदलना चाहते हैं। उनके उपदेशों में हमेशा ही आप हिंदू राष्ट्र की मांग का समर्थन करते हुए जरूर देखेंगे। हालांकि धीरेन्द्र शास्त्री जी खुद को राजनीति से और ऐसे लोगों से दूर रखते हैं जो उग्रवादी मानसिकता से जुड़े हुए हों। अभी कुछ ही दिन पहले धीरेन्द्र शास्त्री जी ने कहा था कि गुजरात के सूरत में हुए अपने कार्यक्रम में कि उड़ीसा के बालासोर में हुए ट्रेन हादसे के बारे में उन्हें पहले से ही आभास हो गया था, मगर वह होनी को टाल नहीं सकते थे।
क्योंकि सिर्फ महसूस करना हमारे बस में है, उसे बदलना नहीं, क्योंकि नियति को कोई बदल नहीं सकता। दरअसल बाबा की सभा में पहुंचे किसी पत्रकार ने बाबा से बालासोर में हुए भीषण रेल दुर्घटना के बारे में जब पूछा कि क्या उन्हें पहले से ही पता था कि देश में कोई बड़ी दुर्घटना होने वाली है, जिसका जवाब देते हुए बाबा ने कहा कि उन्हें पहले से ही देश की छोटी बड़ी घटनाओं का आभास हो जाता है और बालासोर रेल दुर्घटना का भी। हालांकि उन्होंने ये भी कहा कि किसी भी घटना के होने का पता होना अलग बात है और उसे टालना अलग बात है।
जानना विषय अलग है, टालना विषय अलग है।
दोस्तों, धीरेन्द्र शास्त्री जी ने यह भी कहा कि भगवान श्री कृष्ण भी जानते थे कि महाभारत होगी, मगर बावजूद इसके वह महाभारत होने से रोक नहीं पाए थे।
भगवान कृष्ण को भी पता था महाभारत का युद्ध होगा, लेकिन क्या वो टाल पाए?
बाबा को अपने सवालों के फेर में फंसाने की कोशिश करने वाले कई ऐसे लोग बाबा के दरबार में आते हैं, मगर बाबा सबको अपना भक्त बनाकर ही भेजते हैं। दोस्तों, जो लोग बाबा या उनकी सिद्धि पर सवाल कर रहे थे वह खुद अब कहाँ है कोई नहीं जानता, मगर धीरेन्द्र शास्त्री जी को भारत का बच्चा बच्चा जानता है। अब यहाँ सवाल यह है कि क्या अब धीरेन्द्र शास्त्री जी ही तय करेंगे बॉलीवुड की दिशा? हमें अपनी राय कॉमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। आपसे मुलाकात होगी अगली वीडियो में। हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। Bye bye.
दोस्तों, आपको स्क्रीन पर दो और वीडियोस दिखाई दे रही हैं, जिसे देखने के लिए स्क्रीन पर क्लिक करें।